नमस्कार दर्शक भाइयों, लेकर आए हैं आज एक टीलर जो कि बिक्री के लिए है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, हमने एक बार इसकी वीडियो बनाई थी, लेकिन उस वीडियो में हमने बिक्री के लिए नहीं डाला था क्योंकि इसका डेमो हुआ था टीलर का, तो ये डेमो के लिए रोक लिया था। ये नए का नया टीलर है, मात्र इससे भी हमने तीन बीघे खेत था जिसमें इसका डेमो हुआ था। तीन तरह के ट्रैक्टरों पे इसका डेमो चला था, महिंद्रा दो सौ पैंसठ, मैसी दस पैंतीस और हमारे जॉन डियर पे इसका हमने डेमो करके देखा था। टीलर बहुत ही गजब का चला, कहने की तो इसमें कोई बात ही नहीं है। अगर एक शब्द में कहें कि एकदम झक्कास, तो झक्कास चला बिल्कुल। और इस टीलर में मैंने खूबियाँ पहले बताई रखी हैं कि इसमें क्या क्या खूबी हैं, लेकिन मैं आज फिर भी एक बार आपको बताना चाहूँगा क्योंकि कुछ दर्शक भाई हमारे ऐसे हैं जी जो वीडियो इस बार पहली बार ही देख रहे हैं हमारी, तो मैं उनके लिए बताना चाहूँगा। सबसे पहले देखिए आप टिलर की बनावट, आपको इस तरह की बनावट कहीं नहीं मिलेगी। टिलर सबसे बड़ी चीज़ है, टाटा का पाइप लगा हुआ है, आईएसआई मार्का के साथ में है, ये देख सकते हैं। सबसे बड़ी चीज़ है टिलर का जो फ्रेम है वो तीन इंची पाइप वाला है। टोटल टिलर फोल्डिंग है, बोल्टों पे है। दूसरी चीज़ इसमें जो सपोर्ट है आप देख सकते हैं, ये वाली जो साइड की सपोर्ट है ये बोल्टों पे है। ये दो बोल्ट इसमें लगे हुए हैं इधर और दो ही लगे हुए हैं इसमें इधर। एक सपोर्ट हो गई इसकी ये वाली, तो दो सपोर्ट तो होगी एक इस साइड में, और सेम यही सिचुएशन इसकी दूसरी साइड में है, दो सपोर्ट होगी इस साइड में। यानी कि कुल मिला के मैं आपको दिखा देता हूँ, आप चेक करिए, कुल मिला के टिलर में जो हुई हैं चार सपोर्ट। अब चार सपोर्ट के साथ साथ अब आ जाते हैं इसकी जो हमने मैडे की पत्ती लगवाई है। ये देखिए मैडे की जो हमने सपोर्ट लगवाई है, ये कितने मोटी पत्ती लगवाई है हमने इसमें। उसी के साथ साथ हमने इसमें बोल्ट पे भी ली है और इसके साथ साथ हल्का हल्का इसमें टाका भी लगवा दिया ताकि ये आगे चल के लूज ना पड़ जाए। दूसरी चीज़, इसमें जंजीर डालने के लिए हमने इसमें कुंदा लगवाया है, क्योंकि जब हम मैडा पीछे चलाते हैं टीलर के तो हमें जंजीर यहाँ लपेटनी पड़ती है। जब यहाँ जंजीर लपेटते हैं तो इससे टीलर का रंग ख़राब हो जाता है, इस वजह से हमने इसमें नीचे कुंदा लटकवाया है। दूसरी चीज़ इसमें ये देखिए, साइड की जो हमने सपोर्ट ली है, इस सपोर्ट पे हमने देखिए कितनी हैवी सपोर्ट लगवाई है। ये बोल्ट पे कसी हुई है इधर और इधर हमने वेल्ड करवाई है। ये इसलिए करवाई है ताकि साइडों की जो टाइन है वो हमारी ख़राब ना हो, वो मुड़े ना। आपने देखा होगा टीलर की साइडों की टाइन पीछे की जो है वो दोनों साइड की मुड़ी हुई होती हैं, तो अंदर को या बाहर को फैल जाएंगी। ये शिकायत आती है इसमें, ये शिकायत नहीं आएगी। तीसरी चीज़ इसमें एक इंची मोटी, एक इंची मोटी, और मैं टाइन की कंपनी भी दिखाऊंगा आपको। ये देखिए मॉडर्न गेंडा, मॉडर्न गेंडा की इसमें टाइन लगी हुई है।
टाइन की फुल गारंटी होगी। अब तीसरी चीज़, इसके आप गुच्छे देखिए, गुच्छे हमने कितने हैवी लगवा रखे हैं इसमें गुच्छे। ये गुच्छे आपको इतने हैवी गुच्छे आपको कहीं नहीं मिलेंगे। अब आती है इसकी सबसे मेन चीज़, जिनसे टीलर का, जो कि टीलर का पूरा दिल बोला जाता है, वो होती है स्प्रिंग। आप इसकी स्प्रिंग देखिए, स्प्रिंग इसकी पूरी 50 एम एम की है और टाटा स्टील की इसमें स्प्रिंग लगी हुई है। और अब बात आती है इसके हिच की। इसमें हिच का भी हमने पूरा जोर दिया था फैक्ट्री में, जब हमने बनवाया था तो हमने इसमें हिच ये बिल्कुल स्पेशल तरीके से लगवाया है। अब हम इसके हिच की बात कर लेते हैं। हिच में हमने इसके में यहाँ पे हल्का हल्का एक बोल्ट पे जो है ये साइड में यहाँ टक्का भी लगवाया है ताकि मजबूताई के लिए, और ऊपर से हमने ये हिच बोल्ट पे भी लिया है। ये इसमें कुंदा है। इसमें आप खेत पे जा रहे हैं, ट्रॉली की ज़रूरत है तो ट्रॉली भी लेके जा सकते हैं। दूसरी चीज़, हैरो लेके जा रहे हैं तो हैरो भी इसमें लगा के आप लेके जा सकते हैं। अब तीसरी बात आती है, इसमें हमने एक ये पिन लगवा रखी है, आप दिख रही होगी आपको ये वाली, ये वाली। इस पिन का क्या फ़ायदा है कि आपको ड्रॉबार पट्टी भी साथ में लेके जानी है ट्रैक्टर की, तो आप लेके जाइए, इसमें ड्रॉबार पट्टी को डाल दीजिए और ऊपर से पिन लगा दें, तो ड्रॉबार पट्टी आपकी कहीं नहीं गिरेगी। पहले गिर जाती थी, ऐसी रखनी पड़ती थी टीलर पे। दूसरी चीज़, इधर की साइड में भी हमने सपोर्ट इसी तरीके से लगवाई है, मॉडर्न गेंडे की टाइन है। अब आती है मेन चीज़, इसके खुरपे। खुरपे देखिए अभी जो के तू हैं, मात्र तीन बीघे खेत जो था उसमें हमने कई बार चलाया था, क्योंकि इसका डेमो चल रहा था तो कई बार चलाना पड़ा। ये खुरपे चेक कीजिए आप, खुरपे कमानी। अब तीसरी बात आती है, जिन पे टाइन कसी हुई होती है, जो इसके पट्टे बोले जाते हैं, एक ही बात मैं बता दूं, ये ये इसमें कमानी के लगे हुए हैं, ये पट्टे कमानी के पट्टे हैं। तीसरी चीज आपको अब बताता हूँ हाइड्रोलिक। इसकी हाइड्रोलिक हमने ऊंची करवाई है। ऊंची हाइड्रोलिक इसलिए ली है क्योंकि आजकल जो ट्रैक्टर आ रहे हैं, ज़्यादातर सभी ट्रैक्टर चौदह के टायर और सोलह के टायर में ज़्यादा आ रहे हैं, तेरह के और बारह के तो बहुत ही कम खरीद रहे हैं, तो इसलिए इसकी हाइड्रोलिक हमने ऊंची ली है। ऊंची के साथ साथ हमने इसमें नीचे हाइड्रोलिक का भी काम किया है। ये देखिए, इसमें आपको सुर्राक दो देखने को मिलेंगे। अगर आपके ट्रैक्टर के चौदह के या सोलह के टायर हैं तो आप इसमें चलाएंगे इसको ऊपर के सुर्राक में उच्च हाइड्रोलिक, और अगर आपके ट्रैक्टर में बारह के टायर हैं, तेरह के हैं, तो नीचे वाले सुर्राक में ये टीलर चलेगा। सेंसिंग बहुत गजब की लेगा, इस हिसाब से हमने इसकी हाइड्रोलिक तैयार कराई है। दूसरी चीज़ हमने देखा है सभी कंपनियां क्या काम करती हैं, जो हाइड्रोलिक होती है ये वाली, इस हाइड्रोलिक की ये वाली जो पट्टी होती है, इस पट्टी को यहाँ पे वेल्ड वेल्ड कर देते हैं, तो ऊपर की साइड में करते हैं वेल्ड, या इसमें फिर एक यहाँ पे वेल्ड लगा के बोल्ट डालते हैं, तो उससे मजबूताई इसकी कम होती है। हमने क्या काम करा, इसको अंदर की साइड में ये कॉपर वाला वेल्ड करवा के इसको हमने भरवाया है ताकि आप इस टीलर, ये गलने गल जाएगा टीलर, लेकिन ये ये वेल्ड नहीं हटेगा इसका। दूसरी चीज़, गुल्ले डबल मत्थे में हमने तैयार कराया है। इसमें भी हमने तीन तीन सपोर्ट दिलवाई हैं। सपोर्ट एक बोल्ट ये रहा, एक बोल्ट ये रहा और एक बोल्ट ये रहा। तीन बोल्टों पे इसके मत्थे जो हैं, डबल मत्था बोला जाता है, वो रुका हुआ है। दूसरी, अब मैं आपके सबसे लास्ट वाली जो बात है, पेंट। इसका जो पेंट है हमने, आपने देखा होगा जो पहले मैसी ट्रैक्टर पे पेंट आता था ग्रे कलर का, ये वो वाला पेंट करवाया हमने। पेंट की क्वालिटी बहुत ही गजब की है। आपको टीलर के अंदर सफाई भी दिखाई दे रही होगी अलग ही कि टीलर में सफाई कितनी है। ये देखिए, आप खूब गौर से देख लीजिए, टीलर में सफाई बहुत ज़्यादा है काम की। तो इतनी सारी खूबियाँ आपको जल्दी से किसी भी टीलर में नहीं मिलेंगी। ये टीलर बिक्री के लिए है। और अगर अब इस टीलर की लोकेशन की बात की जाए तो ये टीलर खड़ा हुआ है गांव पांचली खुर्द, बागपत रोड, मेरठ। रोहित भाई के यहाँ पे टीलर खड़ा हुआ है, जिनका कॉन्टैक्ट नंबर है 76 18 18 18 29 और एक नंबर और है 84 45 06 44 40। दोनों नंबर हैं, किसी भी नंबर पे आप कॉल करके इनसे संपर्क कर सकते हैं और इस टीलर की पूरी जानकारी ले सकते हैं। टीलर की एक शब्द में कही जाए कि तो 10-15 साल भी ये टीलर 20 साल भी आपके ट्रैक्टर से कहीं नहीं मरेगा। सीधी सी शब्दों वाली भाषा तो है ये। इस टेल इस टीलर की फुल गारंटी है 10 साल की। 10 साल की इसकी गारंटी हमको कंपनी ने दी है और इस टीलर की 10 ही साल की गारंटी है जो हमने कंपनी जो कंपनी ने हमको दी है वही हम आपको देंगे। दूसरी चीज़, गारंटी जो होगी आपकी वो डायरेक्ट कंपनी से होगी। अगर आप पक्का बिल कहेंगे तो वो भी इसका कट जाएगा, लेकिन उसका जो एक्स्ट्रा चार्ज है पक्के बिल का वो आपको पे करना पड़ेगा, क्योंकि हमें इसके बिल की कोई ज़रूरत नहीं थी तो बिल हमने कटवाया नहीं, क्योंकि हमें तो ये डेमो करना था, अपने हिसाब से तैयार कराया था। बाकी टीलर एकदम गुड कंडीशन में है, नया टीलर है। जिस किसी भाई को आवश्यकता हो, जो शौकीन किसान हो, ये टीलर वही शौकीन किसान जो हैं वही इस टीलर को खरीद सकते हैं। बाकी इस टीलर को कोई नहीं खरीदेगा, क्योंकि थोड़ा से ही इस टीलर में कॉस्ट भी ज़्यादा आई हुई है, जो इसमें लागत है वो भी थोड़ी सी ज़्यादा है। तो टीलर को खरीदने के लिए वही लोग परेशान हो जिनको आवश्यकता है। तो वीडियो आपको कैसी लगी है, चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ऐसी वीडियो और देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते रहें। और हमारे चैनल को जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो उसमें एक साइड में घंटे का बटन भी आता है, उस घंटे के बटन पे जब आप क्लिक करेंगे तो उस पर सबसे ऊपर लिखा आएगा ऑल, तो उसे ऑल पे भी क्लिक कर दें, क्योंकि जो भी हम वीडियो डालें ताकि वो आपके पास तक सभी वीडियो हमारी पहुंचती रहें। तो वीडियो कैसी लगी है आपको कमेंट करके ज़रूर बताना। धन्यवाद।